माँ और प्रेग्नेंट बीवी। सुधा अपने पति सुमन के साथ डॉक्टर के पास से घर आई है। सुधा की सास देवकी उससे पूछती है, आ गए तुम दोनों? क्या कहा डॉक्टर ने बहू, ठीक तो है ना सब कुछ?
हाँ माँ, सब कुछ ठीक है। एक खुशखबरी है, आप बहुत जल्द दादी बनने वाली हो।
<laughs> ये तो बहुत अच्छी खबर सुनाई तूने। अरे ये सुनने के लिए तो मेरे कान तरस गए थे।
माँ, डॉक्टर ने सुधा को आराम करने के लिए कहा है। आप इस बात का भी ध्यान रखना कि ये बस आराम करे, ज़्यादा भाग दौड़ ना करे।
अरे ठीक है बेटा, मैं तुम दोनों के लिए चाय लेकर आती हूँ।
माँ चाय बस मेरे लिए, सुधा को दूध देना।
अब घर का सारा काम देवकी के ऊपर आ गया। अब देवकी ठहरी सास, आखिर वो कैसे बर्दाश्त कर सकती है कि वो घर का काम करे और उसकी बहू आराम करे। तो इसका रास्ता देवकी ने निकाल लिया। एक दिन सुधा ने अपनी सास से कहा, माँ जी पता नहीं क्यों मेरी कमर में बहुत दर्द हो रहा है।
बहू अब क्या बताऊं, मेरी भी कमर में बहुत दर्द है। वो क्या है ना, पानी की भरी बाल्टी उठा ली मैंने, तब इसे ना झुका जा रहा है, ना लेटा जा रहा है, ना बैठा जा रहा है।
तभी देवकी का पति सेवक राम घर पर आता है और कहता है,
सुमन की माँ, एक कप चाय तो लेकर आओ, बड़ी थकान हो रही है।
पिताजी मैं बना लाती हूँ चाय, माँ की कमर में दर्द हो रहा है। सुधा किचन में चाय बनाने चली जाती है। तभी वहाँ सुमन आ जाता है और वो सुधा को किचन में काम करते हुए देख लेता है।
सुधा, मैंने मना किया था ना कि तुम किचन में काम नहीं करोगी, चलो अपने कमरे में जाओ, आराम करो।
सुमन जी क्या हुआ, मैं तो बस चाय बना रही हूँ, माँ की कमर में दर्द है।
सुधा, डॉक्टर ने प्रॉपर आराम करने के लिए कहा है ना, तुम जाओ, मैं पापा को चाय बना कर देता हूँ।
सुमन अपने पिता को चाय बनाकर देता है। अगले दिन सुधा के सर में बहुत दर्द होता है तो सुमन अपनी माँ से कहता है,
माँ, सुधा के सर में बहुत दर्द हो रहा है, आप उसे कुछ खाने के लिए दे दो ना, और मेरे लिए भी नाश्ता बना दो, फिर मैं ऑफिस चला जाऊंगा।
अरे जोरू के गुलाम, मैं तेरी माँ हूँ, मेरी तकलीफ के बारे में भी ख्याल रख लिया कर। मेरे भी सर में सुबह से दर्द है, समझा?
अरे माँ, तो इतना गुस्सा क्यों कर रही हो? मैं बनाता हूँ आपके लिए नाश्ता और दवाई भी दे दूंगा।
सुमन किचन में नाश्ता बनाने चला जाता है। तभी वहां सेवक राम आ जाता है।
अरे बेटा, तुम नाश्ता बना रहे हो?
हाँ पिताजी, माँ की तबीयत ठीक नहीं है ना, आपके लिए भी बना दूंगा।
चलो तुम किचन में काम कर लो, मैं घर की साफ सफाई देख लेता हूँ।
इस तरह देवकी का पति और बेटा घर का सारा काम खत्म करके अपने अपने काम पर जाते हैं और शाम को काम से आने के बाद भी वो दोनों ही रात का खाना भी बनाते। लेकिन देवकी को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था कि उसका पति और बेटा काम करे, तो उसने अपनी बहू को सुनाना शुरू कर दिया। आजकल की बहुओं के नखरे ही नहीं मिलते। अरे बच्चा ही तो होने वाला है, तो ऐसे रानियों की तरह बैठ जाती है। अरे हमने पैदा नहीं किए क्या बच्चे? सारे घर का काम करते थे हम। अरे मजाल है जो अपने पति या सास ससुर से किसी को भी काम को हाथ लगाने दिया हो।
अरे माँ बस करिए ना, ये लीजिए खाना खा लीजिए, बहुत टेस्टी खाना बनाया मैंने। अरे भाग्यवान, आज रोटी मैंने बनाई है, इसमें तुम्हें कई देशों के नक्शे भी मिलेंगे, लेकिन खा लेना, हमें गोल गोल रोटी बनाना कहाँ आता है।
माँ पिताजी आप खाना खा लीजिए, मैं सुधा को लेकर आता हूँ। अब इस तरह से कई दिन बीत गए। बहू घर का काम करती नहीं और सास कोई ना कोई बहाना बनाकर काम टाल देती और घर का काम सेवक राम और उसके बेटे को ही करना पड़ता। ये बात देवकी को बहुत खटकती है, इसलिए देवकी के मन में जो उल्टा सीधा आता वो अपनी बहू को सुनाना शुरू कर देती। एक दिन सुधा ने सुमन से कहा, सुनिए जी, अब मैं इस घर में नहीं रह सकती क्योंकि आप मुझे काम करने नहीं देते और आपकी माँ मुझे ताने सुनाती है।
अरे तुम गुस्सा मत करो, तुम्हारी सेहत के लिए गुस्सा करना अच्छा नहीं है, मैं माँ से बात करूंगा।
सुमन अपनी माँ को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन उसकी माँ को किसी की बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। एक दिन सेवक राम और सुमन सारा दिन घर पर ही थे और सारा काम सेवक राम और सुमन ने मिलकर किया। देवकी को ये बात बर्दाश्त नहीं हो रही थी, इसलिए उसने अपनी बहू को सुनाना शुरू कर दिया।
बहू दिन भर ऐसे ही बैठी रहेगी क्या? पालना ला दूं, झूलती रही दिन भर।
क्या हुआ माँ जी, अब क्या किया मैंने?
इसी बात का तो रोना है कि तू कुछ कर नहीं रही। अरे ऐसा भी क्या आराम बता दिया डॉक्टर ने कि तुम तो बिल्कुल नहीं हिल रही हो। तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम्हारा पति और ससुर काम करते हैं और तुम बैठी रहती हो।
माँ जी, अगर आपको बुरा लग रहा है तो आप कर लिया करो। मैं कभी बीमार पड़ती हूँ तो आप तो मुझसे ज़्यादा ही बीमार पड़ जाती हो।
कोई बीमार नहीं हो तुम, माँ बनने वाली हो तो ये सोच कर बैठी हो कि न जाने दुनिया का कौन सा अनोखा काम कर रही हो। अरे हम भी बने हैं माँ, और उस हालत में भी बहुत काम किया करते थे हम। चक्की से आटा पीसते थे, जंगल से लकड़ियाँ लाकर मिट्टी के चूल्हे पर रोटी बनाती थी, तुम्हारी तरह नहीं। डॉक्टर ने थोड़ा आराम करने को क्या कह दिया, बस बैठ गई।
देविका ने अपनी बहू को खूब खरी खोटी सुनाई और इसका परिणाम ये हुआ कि सुधा घर छोड़कर चली गई। सुमन चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहा था। ना तो वो अपनी माँ को बोलने से रोक पाया और ना ही अपनी पत्नी को जाने से रोक पाया। सुधा के जाने के बाद देवकी सारे घर का काम करने लगी। वो अपने बेटे और पति का बहुत ख्याल रखती। अपनी माँ का ये रूप देखकर सुमन ने अपनी माँ से कहा,
माँ, जब सुधा इस घर में थी तो आप कुछ भी काम नहीं करती थी। अब आपने इतनी अच्छी तरह से घर की सारी जिम्मेदारी संभाल ली। पापा को और मुझे हर चीज़ टाइम से देती हो। जब तेरी शादी नहीं हुई थी ना, तब मैं ही करती थी इस घर का काम।
तो माँ क्या सिर्फ सुधा ही बोझ थी आपके ऊपर?
हाँ बेटा, थी बोझ, बिल्कुल ही नहीं हिलती थी अपनी जगह से। अरे कुछ तो काम करे ना, उसने तो कसम खा ली थी कि कुछ काम नहीं करना।
माँ सुधा माँ बनने वाली है, इस घर के वारिस को जन्म देने वाली है, इस बात का ख्याल कर लेती। आपने तो उसे लड़कर घर से ही भगा दिया।
मैंने नहीं भगाया घर से। अरे गुस्से में दो बातें कह दी तो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी क्या? ये क्या तरीका हुआ? सामान उठाया और चलती फिरती नजर आई। वैसे बेटा सच्चाई तो यह है कि मुझसे अब नहीं होता बुढ़ापे में काम। देवकी जो भी हो, लेकिन बहू को तो हमें बुलाना ही होगा, वरना लोग क्या कहेंगे, गर्भवती बहू को घर से निकाल दिया। अरे मैंने रोका है क्या तुम लोगों को बहू को लाने के लिए? जाकर लेकर क्यों नहीं आते? मेरी तो हर बात तुम लोगों को बुरी लगती है, लेकिन कान खोलकर सुन लो, मुझसे नहीं होता अकेले घर का काम। ठीक है माँ, मेरे पास रास्ता है।
ये बोलकर सुमन घर से चला जाता है और सुधा को वापस लेकर आता है, लेकिन सुधा के साथ एक औरत और होती है। उसे देखकर देवकी कहती है,
अरे बेटा, बहू के साथ ये औरत कौन है?
माँ ये कांता है, ये इसी घर में रहेगी और सारे घर का काम करेगी और साथ साथ सुधा का भी ख्याल रखेगी। माँ, अब तो कोई परेशानी नहीं है ना आपको?
मुझे तो पहले भी कोई परेशानी नहीं थी बहू, मैंने जरा सा डांट क्या दिया तो, तो घर से ही निकल गई। आजकल की बहुओं से तो कुछ कहना ही बेकार है, गुस्सा नाक पर रखा रहता है। अरे हमने नहीं किया कभी ऐसा कुछ, हमारी सास ने तो हम पर हाथ भी उठाया है, लेकिन आजकल की बहुएं क्या समझेंगी उस डांट को जिसमें प्यार छुपा होता है।
कांता, तुम खाना बना लो। सुधा, चलो तुम मेरे साथ कमरे में। सुमन सुधा को कमरे में लेकर जाता है, लेकिन देवकी का बोलना बंद ही नहीं होता।